तो अब तक हमने देखा कि हाओ शन और उसके दोस्तों को अलग हुए पूरा एक साल बीत चुका था और तभी से ये सभी ट्रेनिंग में लगे हुए हैं। वैसे इस एक साल में चीजें बहुत बदल चुकी हैं, क्योंकि हाओ शन को ढूंढने के लिए डेमन लॉर्ड ने जो होली वॉर छेड़ी थी उसकी वजह से टोटल 45 डेमन मारे जा चुके हैं, पर अभी तक भी वो शांत होने का नाम नहीं ले रहे। इसी वजह से दो डेमन गॉड यहाँ यू लॉन्ग पास पर हमला कर देते हैं। उन्होंने सभी नाइट्स को हरा दिया था और यू लॉन्ग पास अब उनका होने वाला था, लेकिन तभी वहाँ हाओशन, सिया यू और वैन जाओ आ जाते हैं, जिनकी ट्रेनिंग की वजह से पार बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। यहाँ वो लड़ते हुए उन दोनों ही डेमन गॉड्स को खत्म कर देते हैं और यू लॉन्ग पास को बचा लेते हैं। वैसे बाद में वैन जाओ वहाँ से अपनी टीम के पास चला गया था क्योंकि जल्दी उन्हें एक मिशन मिलने वाला है, लेकिन यहाँ हाओशन और जिया यू अभी अपनी टीम से नहीं मिल सकते क्योंकि इसके पहले उन्हें एक टेस्ट पास करना होगा, जिस टेस्ट के लिए हाओशन तैयार था। तो अब इस पार्ट की शुरुआत भी वही पिछले पार्ट के आगे से होती है। हाओशन उस कमरे में आ चुका था जहां उसे अपना ये टेस्ट देना होगा। यहाँ उसके सामने एक थ्रोन था, पर तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है जो उससे कह रही थी कि तुम यहाँ आ तो गए हो, लेकिन मैं शुरुआत में ही बता दूं कि ये टेस्ट इतना ज्यादा आसान नहीं होगा। इसे पास करने के लिए तुम्हें अपने पार की नॉलेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि हाओशन इस चीज के लिए तैयार था, लेकिन तभी उसे एक एनर्जी महसूस होती है और साथ ही उसे एक एनर्जी प्रेशर भी महसूस होता है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल था। तभी उसके सामने रखा थ्रोन वहां से हट जाता है और फिर उसके सामने एक ओल्ड मास्टर आते हैं जिनकी एनर्जी महसूस करते हुए हाओशन कह रहा था कि इनकी एनर्जी मास्टर पलादिन से भी ज्यादा पावरफुल लग रही है। हालांकि अब हाओशन उन्हें रिस्पेक्ट देता है और तभी वहां पर मास्टर पलादिन आ जाते हैं। वो कहते हैं कि यही तुम्हारे एग्जामिनर होने वाले हैं, इन्हें कम मत समझना, इनकी उम्र भले ही थोड़ी सी ज्यादा है लेकिन ये बहुत पावरफुल हैं। तभी वहां से वो ओल्ड मास्टर कहने लगते हैं, ये टेस्ट बहुत ही ज्यादा सिंपल है, तुम्हें सिर्फ मुझे हराना है और तुम जीत जाओगे, लेकिन मुझे अंडर एस्टिमेट बिल्कुल भी मत करना क्योंकि ये इतना आसान नहीं होने वाला है। इसके बाद वो यहाँ हाओशन से हमला करने को कहते हैं। ऐसा कहते हुए उन्होंने एक बैरियर भी क्रिएट किया था, साथ ही अपनी एनर्जी भी रिलीज की थी। जिसके बाद हाओशन कहता है कि मैं भी आपकी पूरी पार देखना चाहता हूँ, इससे मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अब इतना कहकर हाओशन भी अपनी दोनों तलवार निकालते हुए उन पर हमला करने के लिए आगे बढ़ जाता है, लेकिन जब वो उन पर अपनी तलवार से हमला करता है तो तभी अचानक उसके हमले उन्हें टच होने से पहले ही रुक जाते हैं। ये असल में उस टेम्पल की पार है जिसे वो एडमेंटियन बेस कहते हैं। हाओशन वैसे तो अपनी डायरेक्शन बदल बदल कर अटैक कर रहा था, पर उनकी वह शील्ड हाओशन को पहले ही रोक दी जा रही थी। इस वजह से हाओशन ओल्ड मास्टर के करीब ही नहीं आ पाता। ओल्ड मास्टर उसे बताते हैं कि ये बस एडमेंटियन बेस की बेसिक पार है। इतना कहते हुए वो अपनी एनर्जी फिर से एक बार रिलीज करते हैं, जिसके कारण हाओशन वहां से दूर फेंक चुका था।
अब यहाँ वो ओल्ड मास्टर मास्टर पलादिन से कहने लगते हैं कि अभी समय नहीं है, तुम्हें कुछ और साल इंतजार करना होगा। इतना कहकर वो लौटने लगे थे, पर तभी हाओशन अचानक से उन पर हमला कर देता है। वो फिर से अपने आर्मर की पार से वहाँ सामने सेम वैसे ही शील्ड क्रिएट करते हैं जो कि पहले उन्हें अटैक से बचा रही थी। उस शील्ड को यहाँ हाओशन ने अपने अटैक से डिस्ट्रॉय कर दिया था, इस वजह से हाओशन रुक चुका था, लेकिन वो अटैक भी ब्लॉक हो गया था, जिस वजह से वो ओल्ड मास्टर थोड़े से हैरान थे। पर वो कहते हैं कि तुमने तो अभी तक इस आर्मर की सिर्फ एक ही बार देखी है। इतना कहते हुए उन्होंने जितनी भी एनर्जी अभी उन शील्ड्स को क्रिएट करने में यूज की थी, उतनी ही लाइट एनर्जी वो एब्जॉर्ब करने लगे थे। वो कहते हैं कि उनका आर्मर अपने आप ही एनर्जी को एब्जॉर्ब भी कर सकता है, इससे बैटल के दौरान उन्हें बहुत ज्यादा एडवांटेज मिलता है। वो कहते हैं कि क्या तुम इसे रोक सकते हो, जिसके बाद हाओशन यहाँ हवा में आ जाता है और तुरंत ही अपनी लाइटनिंग स्वॉर्ड को निकालते हुए एक बड़ा सा फॉर्मेशन क्रिएट कर कर बहुत बड़ी फायर बॉल से ओल्ड मास्टर पर हमला करता है। हालांकि ओल्ड मास्टर पहले से तैयार थे। वो कहते हैं कि अब मैं तुम्हें तीसरा हमला दिखाता हूँ। यहाँ वो अपनी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी को एक शील्ड में स्टोर करते हुए उस शील्ड को अटैक के तौर पर यूज करते हैं, जिस वजह से यहाँ हाओशन की वो फायर बॉल डिस्ट्रॉय हो जाती है। वैसे अभी यहाँ उनका ये अटैक उस फायर बॉल को डिस्ट्रॉय करने के बाद सीधा हाओशन से जाकर टकराने वाला था, लेकिन उन्हीं कुछ सेकंड्स में हाओशन तुरंत ही अपनी उस सेक्रेड आर्टिफैक्ट शील्ड को बाहर निकाल लेता है। ये वही शील्ड है जो कि स्नेल गॉड से हाओशन को मिली थी। ये एक सेक्रेड आर्टिफैक्ट है, जिस वजह से इन्हें बहुत ही इजीली यहाँ ओल्ड मास्टर के हमले को रोक लिया था, बल्कि यहाँ वो उस अटैक को रिफ्लेक्ट तक कर देती है, जिसकी वजह से वो एनर्जी वापस ओल्ड मास्टर से टकराने वाली थी। हालांकि वो उसे रोक तो लेते हैं, पर वो अभी ये देखकर हैरान थे कि हाओशन के पास एक डिफेंस टाइप सेक्रेड आर्टिफैक्ट है। हालांकि अभी हाओशन भी यहाँ बहुत ज्यादा हैरान था। वो सोच रहा था कि इनकी पावर को रोक पाना लगभग नामुमकिन जैसा है, इनकी एनर्जी बहुत खतरनाक है। अगर मेरे पास इस वक्त स्नेल गॉड की दी हुई शील्ड नहीं होती तो मैं इस हमले को भी नहीं रोक पाता। वैसे तभी वहां से वो ओल्ड मास्टर कहने लगते हैं कि बहुत बढ़िया, तुमने मुझे एक कदम पीछे हटा दिया, मानना पड़ेगा तुम मेरे टेस्ट के लायक हो, इसलिए अब मुझे तुम्हारा टेस्ट शुरू करना चाहिए। ये सुनकर हाओशन हैरान था। वो सोच रहा था कि इसका मतलब अभी तक सीनियर ने अपनी पावर दिखाना शुरू भी नहीं किया है। बस इसके बाद ओल्ड मास्टर तुरंत ही अपनी दो तलवारें बाहर निकालते हैं, जिनके अंदर से बहुत ज्यादा पावरफुल एनर्जी निकल रही थी। यहाँ वो उनकी मदद से हाओशन पर हमला करते हैं, लेकिन हाओशन उनके हमले को रोकते हुए वहाँ से पीछे हटता है और तुरंत ही अपनी तलवारों को तैयार करते हुए ओल्ड मास्टर की तरफ असुरा स्लैश का इस्तेमाल करता है। लेकिन ओल्ड मास्टर ने भी स्वॉर्ड स्ट्राइक से हाओशन के अटैक को डिस्ट्रॉय कर दिया था। वैसे जब ये दोनों अटैक टकराए थे तो वहाँ एक बहुत तेज धमाका हुआ था, पर लकीली इस चीज से हाओशन को ज्यादा डैमेज नहीं पहुंचा था। वो तुरंत ही वहाँ धूल हटाकर थोड़ा ऊपर आता है और अपने डबल ड्रैगन का इस्तेमाल करते हुए सीधा आगे बढ़ जाता है ओल्ड मास्टर पर हमला करने के लिए। पर वो ओल्ड मास्टर भी इस अटैक के लिए तैयार थे।
वो अभी अपनी दोनों तलवार लेकर अपनी ड्रैगन स्पिरिट के साथ हाओ शैन के अटैक से फेस टू फेस टकरा जाते हैं, जिसके बाद वहाँ एक बार फिर बहुत तेज धमाका होता है। इस धमाके से हाओ शैन बच तो गया था, पर वो अपने घुटनों के बल आ चुका था और ना जाने उसे क्यों अभी उस ओल्ड मास्टर को देखकर एक सिमिलर सी फीलिंग आ रही है, बिल्कुल ऐसी जैसे वो इस तरह की पार पहले कभी फेस कर चुका हो। हालांकि तभी उसे वेंजाओ याद आता है क्योंकि उसकी एनर्जी भी सेम इन्हीं की तरह है, पर उसे अभी ये चीज समझ में नहीं आती और वैसे भी अभी वो लड़ाई के बीच है, इसलिए उसे इस चीज पर ध्यान नहीं देना चाहिए। यही सोचते हुए वो तुरंत ही हमला करना शुरू करता है और हमला करने के लिए इस बार उनके सामने बहुत ही ज्यादा पावरफुल टेक्निक का यूज किया था। उसने एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल टेक्निक का यूज किया था। ये एक सीक्रेट टेक्निक है जो कि उसने फैंटम केव से सीखी थी। इस टेक्निक को देखते ही ओल्ड मास्टर समझ चुके थे कि हाओ शान किस टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है। वो कहते हैं कि ये फैंटम केव की सबसे पावरफुल टेक्निक्स में से एक है, देखते हैं तुम इसका इस्तेमाल कर पाते हो कि नहीं। अब हाओ शान जैसे ही इस टेक्निक का यूज करता है, वहाँ एक बहुत बड़ा एनर्जी सर्कल क्रिएट हो जाता है, जिससे लाइट एनर्जी की बॉल सीधा ओल्ड मास्टर की तरफ आ रही थी। हालांकि ओल्ड मास्टर अपनी तलवार से सिर्फ एक ही अटैक में उस बड़े से फॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय करते हुए कहते हैं कि अभी तक तुम इस फॉर्मेशन को पूरी तरह से बनाने के लायक नहीं हुए हो। अभी हाओ शान बहुत ही ज्यादा हैरान था क्योंकि ये बहुत पावरफुल टेक्निक है और साथ ही एक सीक्रेट टेक्निक है, फिर भी ओल्ड मास्टर ने सिर्फ एक ही अटैक में इसे डिस्ट्रॉय कर दिया था। यहाँ पर ओल्ड मास्टर उससे कहते हैं कि तुमने गलती की, इस तरह की टेक्निक को यूज करने के लिए तुम्हें अपनी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी यूज करनी पड़ती है। एक लेवल एट का नाइट भी बहुत ही सोच समझकर इस तरह की टेक्निक का इस्तेमाल करता है। इस तरह से बैटल ग्राउंड में तुम आराम से हार सकते हो। उनका कहने का साफ मतलब यही था कि हाओ शान अगर इतनी पावरफुल टेक्निक का इस्तेमाल करेगा तो उसकी एनर्जी शुरुआत में ही खत्म हो जाएगी। इतना कहते हुए वो यहाँ स्वॉर्ड स्ट्राइक से हमला करते हैं, लेकिन हाओ शान भी उनके अटैक को रोकते हुए कहने लगता है कि ठीक है, फिर मैं आपको अपनी पूरी पार दिखाता हूँ। जो कहते हुए हाओ शान ने अपनी दोनों तलवार ऊपर उठा ली थी और वो वहाँ लाइट की एनर्जी को एब्जॉर्ब करने लगा था। जैसे जैसे उसकी बॉडी में वो लाइट एनर्जी बढ़ रही थी, वैसे वैसे यहाँ वो ओल्ड मास्टर उसकी तारीफ कर रहे थे। वो कहते हैं कि मानना पड़ेगा, इस अटैक में कुछ तो बात है। वो बोलते हैं कि मैं भी इंतजार करता हूँ देखने के लिए कि तुम किस तरह के अटैक का इस्तेमाल कर रहे हो। अब हाओ शान उतनी ही लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद उसे रिलीज करता है, जिसके बाद वो एनर्जी वहाँ सीधा हवा में आने लगी थी। अभी टेम्पल के ऊपर जो गार्ड्स हैं वो भी उस एनर्जी को देखकर हैरान थे। तभी वहाँ लाइटनिंग स्वॉर्ड का एक बहुत बड़ा क्लोन क्रिएट हो जाता है। उसे देखकर ओल्ड मास्टर बहुत ही ज्यादा हैरान थे। उन्हें डर था कि कहीं ये हमला पूरे टेम्पल को डिस्ट्रॉय न कर दे। तभी वो लाइटनिंग स्वॉर्ड सीधा उनके ऊपर आकर गिरती है, लेकिन अचानक ही हाओ शान एक अलग डायमेंशन में पहुंच जाता है। ऐसा ओल्ड मास्टर ने उस टेम्पल को बचाने के लिए किया था। यहाँ आकर हाओ शान हैरान था। तभी उसके ऊपर एक एनर्जी प्रेशर पड़ता है और उसके सामने एक माइथिकल बीस्ट आता है जो कि उस पर हमला कर रहा था। हाओ शान उसे देखकर हैरान था, लेकिन उस एनर्जी प्रेशर के चलते वो खुद की बॉडी को मूव नहीं कर सकता था। वैसे वहाँ ओल्ड मास्टर भी आ चुके थे। वो उस बीस्ट से रुकने का कहते हैं, लेकिन वो बीस्ट उनकी बात नहीं सुनता।
तभी वहाँ हाओशन की बॉडी से बहुत पावरफुल एनर्जी रिलीज होती है और वहाँ पर ऑस्टिन ग्रिफिन सामने आ जाता है। ये एनर्जी और ये सीन बहुत ही ज्यादा कूल था। इसकी वजह से वहाँ वो जो एक रेलम क्रिएट हुई थी वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गई थी, जिसके बाद अब यहाँ बाहर हम हाओवे को देखते हैं। अभी सिर्फ हाओवे ही बाहर आया था, लेकिन हाओशन को खतरे में देखकर उसको इतना गुस्सा आ रहा था कि उसकी एनर्जी जो यहाँ ओल्ड मास्टर ने महसूस की वो उसके उसका जो नाइन हेडेड फॉर्म की थी। वैसे अभी ओल्ड मास्टर ये चीज देखकर ज्यादा हैरान थे कि वो मिस्टीरियस एनर्जी इतने छोटे से मॉन्स्टर की बॉडी से निकली, क्योंकि अभी वो सिर्फ हाओवे का नॉर्मल फॉर्म देख पा रहे थे। हालांकि इसके बाद वो अपनी तलवार वापस रख लेते हैं, जो देखकर हाओवे भी वापस हाओशन के पास आ जाता है। हाओशन कहता है कि सेनिया आप ये क्या कर रही हो, अभी तो टेस्ट खत्म भी नहीं हुआ है। जो सुनकर ओल्ड मास्टर कहने लगते हैं कि टेस्ट पूरा हुआ, तुमने इस टेस्ट को पास कर लिया है। ये सुनकर हाओशन हैरान था। वो कहने लगता है कि अभी कैसे, मैंने तो आपको हराया ही नहीं। जिस पर ओल्ड मास्टर हंसने लगते हैं और कहते हैं कि क्यों मेरा मजाक उड़ा रहे हो, एक लेवल नाइन का नाइट लेवल एट के नाइट से हारते हुए अच्छा थोड़ी लगेगा। अभी हाओशन इस चीज को सुनकर थोड़ा सा हैरान था। वैसे अभी कुछ ही देर पहले उसने एक मिस्टिकल बीस्ट को देखा जिसे ओल्ड मास्टर कंट्रोल कर रहे थे। इस चीज से उसके सारे डाउट क्लियर हो जाते हैं, क्योंकि पूरे अलायंस में सिर्फ एक ही ऐसा आदमी है जो मिस्टिकल बीस्ट को कंट्रोल कर सकता है और वो है यांग हाओ यू. यहाँ पर हाओशन ये चीज भी समझ चुका था कि मास्टर हाओ यू के पास से उसे सिमिलर फीलिंग क्यों आ रही थी। असल में यांग हाओ यू मतलब master how you, master Yang मतलब अभी के करंट अलायंस लीडर जो कि वैंग ज़ाओ के ग्रैंडफादर भी हैं और हाओशन पहले भी वैंग ज़ाओ से लड़ भी चुका है, इसलिए वो इस एनर्जी को महसूस कर पा रहा था और इसी वजह से उसे ये सिमिलर फीलिंग आ रही थी। वैसे अब हाओशन कहता है कि मुझे माफ करना सीनियर, मैं आपको पहचान नहीं पाया। इस पर मास्टर हाओ यू कहने लगते हैं कि कोई बात नहीं, तुम ऐसे बिहेव क्यों करने लगे। इसके बाद वो हाओशन को अपनी एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। हाओशन को अभी ये चीज समझ नहीं आती, पर मास्टर हाओ यू बताते हैं कि अब से कोई तुम्हें इजीली पहचान नहीं पाएगा जब तक कि तुम खुद उसे ना बताओ कि तुम कौन हो। ऐसा वो डेमन्स के चलते कह रहे हैं क्योंकि सारे डेमन्स हाओशन के पीछे पड़े हुए हैं, इसलिए हाओशन को खुद को छुपा कर रखना होगा। वैसे अभी इसके बाद वहाँ वही थ्रोन अपीयर होता है जिसे हमने शुरुआत में देखा था। वो यहाँ हाओशन को उस थ्रोन पर जाकर बैठने को कहते हैं। अब हाओशन वहाँ बैठता है और उसके कपड़ों में थोड़े से चेंजेस आते हैं, जिसके बाद हमें पता चलता है कि अभी वो भी एक एडमेंटियन नाइट बन चुका है। वैसे इसके बाद अब हाओशन वहाँ से नीचे आता है और मास्टर हाओ यू उससे कहते हैं कि तुम्हें अपना ख्याल रखना होगा क्योंकि तुम्हारे पास जो मॉन्स्टर है वो बहुत पावरफुल डेमन है, इसलिए तुम जब तक खुद ताकतवर ना बन जाओ तब तक उसके असली रूप को किसी के सामने मत लाना, वरना तुम्हें बहुत प्रॉब्लम होगी। हाओशन कहता है कि मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। वैसे फिर हाओशन कहने लगता है कि आपने मुझे तो छुपे रहने के लिए मदद कर दी, पर क्या आप मेरे हाउवे की भी मदद कर सकते हो? जिस पर मास्टर हाओ कहते हैं कि मेरे पास तो इसका कोई रास्ता नहीं है, पर नाइट माउंटेन पर एक ओल्ड मैन रहते हैं, वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं। वैसे हाओशन उनसे बहुत समय बाद मिलने वाला है, इसलिए अभी वो बहुत खुश था। अगले ही सीन में हम देखते हैं कि वो नाइट माउंटेन के लिए निकल चुका था। अब जब वो वहां पहुंचते हैं तभी वो ओल्ड मैन बाहर निकल कर आते हैं। हाउशन उन्हें देखते ही घुटनों के बल आ चुका था। हालांकि ओल्ड मैन उसे पहचान नहीं पा रहे थे, इसलिए वो पूछते हैं कि तुम कौन हो, जिस पर हाउशन अपना नाम बताता है और कहता है कि मैं हाउशन हूँ। अब उसका नाम सुनते ही ओल्ड मैन को वही छोटा वाला हाउशन याद आता है। वो कहते हैं कि तुम तो कितने बड़े हो चुके हो, मैंने तुम्हारे कई सारे कारनामों के बारे में सुना है, अब तो तुम फेमस हो गए हो। वैसे इसके बाद वो कहने लगते हैं कि तुम यहाँ बहुत समय बाद आए हो, क्या तुम्हें कोई जरूरी काम है? जिस पर हाउशन कहता है कि हाँ, आपने सही पहचाना। इसके बाद अब वो हाउशन को वहाँ से अंदर ले आए थे, जहाँ हाउशन ने उन्हें सारी बात बता दी थी और अभी वो हाउवे की बॉडी पर से उसकी ब्रेथ को, मतलब जिससे किसी को हाउवे की असली पार का पता ना चले, उसे हटाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो ऐसा करने में नाकाम हो जाते हैं और कहने लगते हैं कि मुझे माफ करना, पर मैं इसकी पार को नहीं छुपा सकता। अब हाउवे को भी गुस्सा आ रहा था, लेकिन हाउशन उससे कहता है कि अब कुछ नहीं किया जा सकता, हमें संभल कर रहना होगा। ये सुनकर ओल्ड मैन कहने लगते हैं कि मेरे पास एक दूसरा आइडिया है जिससे तुम इसकी आइडेंटिटी छुपा सकते हो। अब उनका इतना कहते ही सीन चेंज होता है और यहाँ हम उसी लेक के पास आ जाते हैं जहाँ पर हाउशन ने स्टार किंग को गुड बाय कहा था। अगर आपको याद ना हो तो ये वही यूनिकॉर्न स्पीशीज वाला बीस्ट है जिसकी मुलाकात हाउशन से बहुत पहले समय हुई थी। ये तभी की बात है जब हाउशन अपने लिए एक बीस्ट पार्टनर ढूंढने के लिए आया था। वैसे हाउशन सन ऑफ लाइट है, इस वजह से तब स्टार किंग ने सोचा था कि हाउशन एक अच्छा पार्टनर डिजर्व करता है। वैसे यहाँ हाउशन के आते ही स्टार किंग वहाँ पहुँचता है जो कि सभी यूनिकॉर्न्स का लीडर है। वो हाउशन को देखते ही उसे ग्रीट करते हुए कहता है कि सन ऑफ लाइट, आप और भी ज्यादा ताकतवर हो चुके हो, मैं आपकी लाइट एनर्जी महसूस कर पा रहा हूँ। वैसे यहाँ एक दूसरे को हेलो करने के बाद हाउशन उसे बताता है कि उसे उसकी मदद चाहिए, जो सुनकर स्टार किंग थोड़ा सा हैरान था। पर तभी ओल्ड मैन आगे आते हुए कहते हैं कि हाउशन तुम्हें अपने साथ ले जाना चाहता है क्योंकि तुम्हारे पास पीक लेवल आठ की पार है जो कि हाउशन को लड़ाई में मदद कर सकती है। ये सुनकर स्टार किंग हैरान था। तभी ओल्ड मास्टर कहते हैं कि मैं जानता हूँ, जब तुम दोनों पहली बार एक दूसरे से मिले थे तब से तुम हाउशन के साथ जाना चाहते थे, लेकिन तुम नहीं जा पाए, पर अब तुम्हारे पास मौका है। यहाँ पर हाउशन ने भी उसे अपने साथ आने को कहा था, जो सुनकर स्टार किंग हाउशन से कहता है कि ये मेरे लिए बहुत ज्यादा बड़ी बात है, भले ही हमारे बीच अब कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि आपके लिए हमेशा लॉयल रहूंगा। इस चीज पर हाउशन कहने लगता है कि चिंता मत करो, मुझे तुम पर कभी डाउट नहीं था। अब इसके बाद ये दोनों पार्टनर बन चुके थे। यहाँ पर स्टार किंग कहता है कि मैं यहीं रहकर खुद को स्ट्रांग बनाऊंगा, लेकिन आपको जब भी मदद की जरूरत हो आप मुझे समन कर सकते हो। इसके लिए वो हाउशन को एक खास स्टार सिंबल देता है जिसे हाउशन कभी भी जब चाहे तब स्टार किंग को समन कर पाएगा। हाउशन उस सिंबल को रख लेता है और कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया। इसके बाद हाउशन के अंदर से लाइट गॉडेस निकलकर अपनी लाइट एनर्जी को यहाँ स्टार किंग को देती है, जिसके बाद स्टार किंग की बॉडी ग्लो करने लगी थी और वो यहाँ हवा में आ गया था। कि देखते हुए ओल्ड मैन कह रही थे कि कमाल है, स्टार किंग अभी तक सिर्फ लेवल एट के पीक पर था, लेकिन इस लाइट एनर्जी की वजह से और साथ ही तुम्हें समन फॉर्मेशन देने की वजह से शायद स्टार किंग का ब्रेक थ्रू हो रहा है। अब शायद वो लेवल नाइन तक पहुंच जाए।
जो सुनकर हाओशन हैरान था। वैसे इस प्रोसेस के दौरान स्टार किंग को थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, साथ ही उसे दर्द भी सहना पड़ रहा था, इसलिए हाओशन उसकी मदद करना चाहता था। पर तभी ओल्ड मैन उसे रोक देते हैं और कहते हैं कि नहीं, ये इसका टेस्ट है, इसलिए ये इसे ही देने दो, ये कर लेगा। वैसे अब हाओशन बात मानकर रुक गया था, लेकिन वो देखता है कि इस टेस्ट में यहाँ स्टार किंग के हॉर्न और पैर पर क्रैक्स पड़ने लगे थे। असल में ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उसका पूरा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। वो खुद की बॉडी को भी सरपास करने वाला है, साथ ही उसकी बॉडी में जो ब्लड सेल्स थे वो भी बढ़ने लगे थे और उसका दिल तेजी से धक धक करने लगा था। पर तभी उसकी पूरी बॉडी चेंज हो जाती है। यहाँ उसका ब्रेक थ्रू हो चुका था, इसका मतलब अब वो लेवल 9 पर पहुंच चुका है। अब वो यहाँ हाओशन के सामने आता है और कहता है कि आपकी वजह से मैं खुद की पावर को आज सरपास कर पाया हूँ, इसके लिए मैं आपको जितना शुक्रिया कहूँ उतना कम है। बस इसके बाद अब हाओशन वहाँ उसके ऊपर बैठ गया था। वो ओल्ड मैन से कहता है कि हम फिर मिलेंगे और इतना कहकर वो वहाँ से उड़ जाते हैं। वैसे यहाँ अगले सीन में हमें बताया जाता है कि स्टार किंग को अपने साथ करने के बाद हाओशन जाकर मास्टर पलादिन से मिलता है, जो कि उसे एक सील सिंबल देते हुए नया कमांडर अनाउंस करते हैं। इसका मतलब हाओशन पांचों पासेस पर जाकर कमांड कर सकता है। पासेस से मतलब जैसे यू लॉन्ग पास और एक्सॉर्सिज्म पास के रास्ते में जाते वक्त हाओशन हमें बताता है कि जियायू अभी भी अपना टेस्ट दे रहा है, इसलिए वो टेम्परेरीली यू लॉन्ग पास में रुका हुआ है। इस तरफ हाओशन इस दुनिया में उसके लिए जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट पर्सन है उससे मिलने के लिए निकल पड़ा था, मतलब वो कायर से मिलने जा रहा है। वैसे अब आखिर सीन में चेंज होता है और हमें कायर को एंशिएंट टेम्पल की सीक्रेट रियलम में दिखाया जाता है और बस इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है।